SIP के ज़रिए 10 करोड़ का कॉर्पस बनाना नामुमकिन बात लगती है, लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि आप सिर्फ 6000 के monthly SIP से 10 करोड़ रुपए जोड़ सकते हैं तो क्या आप विश्वास करेंगे? शायद नहीं। इस video में हम आपको बताएंगे कि 10 करोड़ का कॉर्पस बनाने के लिए आपको SIP में कितना अमाउंट invest करना होगा और जो लोग इनिशियली बड़ा अमाउंट स्पेयर नहीं कर सकते उनके लिए एक हैक भी बताएंगे। इस video में हम देखेंगे कि आप कैसे छोटी रकम से स्टार्ट करके 10 करोड़ रुपए तक का बड़ा कॉर्पस बना सकते हैं। आइए फर्स्ट स्टेप से स्टार्ट करते हैं। आप investments जितनी जल्दी स्टार्ट करेंगे उतना बेटर होगा। इसके दो रीजंस हैं। पहला, छोटे कंट्रीब्यूशन से आप बड़ा फाइनेंशियल गोल इजीली achieve कर पाएंगे। दूसरा, आपकी investments को कंपाउंडिंग के लिए ज़्यादा टाइम मिलेगा जिससे आपका return बढ़ेगा। इसे बेहतर ढंग से समझने के लिए आइए आपकी स्क्रीन पर दिए गए कुछ नंबर्स को देखें। अगर आप 25 साल की उम्र में invest करना start करते हैं तो 60 साल की उम्र तक 10 करोड़ का कॉर्पस बनाने के लिए आपको पंद्रह हज़ार पाँच सौ पचास रुपये की monthly SIP करनी होगी। हमने यहाँ 12% return assume किया है। अब आइए देखें कि 5 साल के delay से आपकी investments पे क्या फ़र्क पड़ेगा। अगर आप 30 साल की उम्र में invest करना start करते हैं तो 10 करोड़ एक्यूमुलेट करने के लिए आपका SIP amount लगभग डबल होकर अट्ठाईस हज़ार छः सौ तेरह रुपये हो जाएगा। इस टेबल में आप देख सकते हैं कि investments delay करने से आपके कैश फ्लोज पर कैसे प्रेशर बढ़ जाता है और सेम कॉर्पस के लिए ज़्यादा अमाउंट invest करना पड़ सकता है। तो 10 करोड़ का टारगेट achieve करने के लिए आपको कितनी SIP करनी है ये क्लियर है, लेकिन हर महीने अपनी सैलरी से इतना अमाउंट invest करना सबके लिए शायद पॉसिबल नहीं है, खासकर उन लोगों के लिए जिन्होंने अपना करियर अभी स्टार्ट किया है। इसके और भी रीजंस हो सकते हैं, जैसे कि एजुकेशन लोन या फैमिली कमिटमेंट्स, या फिर आप उतना सेव ही नहीं कर पा रहे हों। तो अगर आप ऐसी सिचुएशन में हैं, चिंता ना करें, हमारे पास इसका सोल्यूशन है। अगर आपको याद हो तो इस video की स्टार्टिंग में मैंने सिर्फ छः हज़ार रुपये की monthly SIP से 10 करोड़ रुपए के कॉर्पस तक पहुंचने का जिक्र किया था। तो ये कैसे पॉसिबल है? हमने इस पर काफ़ी कैलकुलेशंस की हैं। तो अगर आप 25 साल की उम्र में छः हज़ार रुपये की monthly investment start करते हैं और हर साल इसे 10% से इंक्रीज करते हैं तो आप 60 साल की उम्र यानी रिटायर होने तक 10 करोड़ का एक कॉर्पस जमा कर सकते हैं। इसका मतलब हुआ पहले साल छः हज़ार रुपये की SIP, दूसरे साल छः हज़ार छः सौ रुपये की SIP, तीसरे साल सात हज़ार दो सौ साठ रुपये की SIP और इसी तरह हर साल सैलरी बढ़ने के साथ साथ SIP भी इंक्रीज करें। हमने यहाँ 12 परसेंट रिटर्न एज्यूम किया है। आप अपनी स्क्रीन पर अलग अलग एज ग्रुप्स के लोगों के लिए SIP का अमाउंट देख सकते हैं। पहली कैटेगरी में वे लोग हैं जिन्होंने हर साल अपनी SIP अमाउंट को इंक्रीज नहीं किया और दूसरी कैटेगरी में वे लोग हैं जिन्होंने हर साल अपने SIP अमाउंट को 10 परसेंट से इंक्रीज किया है। तो अगर आपकी उम्र 30 साल है और अट्ठाईस हज़ार रुपये की SIP करना आपको मुश्किल लग रहा है तो आप 12,500 की SIP से शुरू कर सकते हैं और हर साल इसे 10 परसेंट से बढ़ा सकते हैं। इसी तरह आप दूसरे एज ग्रुप्स के लिए भी रिक्वायर्ड SIP अमाउंट देख सकते हैं। तो आपने देखा कि कैसे आप छोटी शुरुआत के साथ एक बड़ा कॉर्पस जमा कर सकते हैं। इन्वेस्ट करते समय एक चीज़ की ज़रूरत होती है, वो है डिसिप्लिन। अब अगर आप रिक्वायर्ड SIP अमाउंट को और भी कम करना चाहते हैं तो आप अपने 10 करोड़ रुपए के गोल के लिए एनुअल बोनस भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो अब आप किस बात का वेट कर रहे हैं? अपनी 10 करोड़ की कॉर्पस की जर्नी को आज ही स्टार्ट कीजिए। और अगर आप सोच रहे हैं कि अपना पैसा कहाँ लगाएं तो आप ET Money ऐप पर बेस्ट SIP फंड्स की लिस्ट देख सकते हैं। और अगर आपके मन में पहले से ही कुछ फंड्स हैं तो हर एक फंड के लिए एक डिटेल्ड एनालिसिस के लिए ET Money fund report का ज़रूर चेक करें। आप ET Money पर ज़ीरो कमीशंस के साथ इन फंड्स के डायरेक्ट प्लान्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। हाँ, आपने सही सुना, ये सर्विस आपके लिए एब्सोल्युटली फ्री है। इसके अलावा ET Money पर आप जब चाहे अपने SIP अमाउंट को मॉडिफाई कर सकते हैं। इसीलिए आप अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग अपने SIP को एनुअली या उससे पहले भी बढ़ा सकते हैं। इसी के साथ हम इस video के एंड पर आते हैं। अगर आपको ये video पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ये video अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर ज़रूर करें। अगर आपकी कोई और क्वेरीज हो तो कमेंट सेक्शन में हमें बताइए।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.